अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं दो तरह की Bhindi बनाने जा रही हूँ आप सबके साथ। एक तो masala Bhindi और दूसरा bhindi ka salan या Bhindi की gravy. सबसे पहले Bhindi को धो के पेपर टॉवल से खुश्क करके फिर इस तरीके से Bhindi में से लेस नहीं निकलेगी। Piyaz को लाइट ब्राउन करके उसमें Bhindi डाल दें। हीट को हाई पे रखें। Bhindi को इसी तरह छः से सात मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाते जाएं। इस तरह तेज़ आंच या हाई फ्लेम पर पकाने से Bhindi की जो स्टिकीनेस होती है या जो लेस होता है इसमें से वो ख़त्म हो जाता है। बाज़ लोग Bhindi के लिए अलहदा से मसाला बना कर उसमें ऐड करते हैं, लेकिन मैं टमाटर और सब मसाले इसी में डाल के पकाती हूँ, जो बहुत ही मज़े की बनती है। मैंने कटे हुए टमाटर अभी इसमें डाल दिए हैं। इसे अच्छी तरह से भून ले यहाँ तक कि टमाटर अच्छी तरह से गल जाएं। चम्मच से इसको हिलाते जाएं। इस तरह टमाटर का पानी भी ख़त्म होगा और इसी के पानी से हमारी Bhindi भी गल जाएगी। टमाटर का पानी खुश्क हो चुका है और हाँ, Bhindi भी तकरीबन गल चुकी है। अभी तक हमने इसमें मसाले ऐड नहीं किए। इसमें चारों मसाले डलते हैं, यानी धनिया, ज़ीरा, हल्दी और सुरख मिर्च। मैंने इसमें कलौंजी भी ऐड की हुई है, इससे इसका मज़ा भी बहुत अच्छा बनता है और कलौंजी खाने के फ़ायदे भी बहुत। सबसे आखिर में नमक डाल दें, इससे Bhindi की लेस ख़त्म हो। तीन चार मिनट तक भूनते रहें। जब किनारों से तेल निकलने लगे तो हमारी मज़ेदार masala Bhindi तैयार है। अब हम अपनी दूसरी recipe bhindi ka salan बनाते हैं। सबसे पहले ऑयल को तेज़ आंच पर गरम करके उसे फ्राई करना शुरू करें। भिंडियों को हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। इस तरह से उसकी जो स्टिकीनेस या लेस होता है वो ख़त्म हो जाता है। पाँच से सात मिनट तक भिंडियों को खूब अच्छी तरह से फ्राई कर ले। जब उसमें आप देखेंगे कि वो तकरीबन गोल्डन हो चुका है तो उनको ऑयल में से निकाल के प्लेट में डाल दें। अब सालन या gravy बनाते हैं। ऑयल में piyaz को चॉप करके लाइट गोल्डन कर लें, फिर उसमें चॉप टमाटोज़ डाल के उसको फ्राई करें। टमाटरों को थोड़ी देर भूनें, उसके बाद हल्दी पाउडर, Black mustard powder, red chilli powder और कलौंजी डालकर पाँच से सात मिनट तक इसको भूनते रहें। अब इसमें एक टेबलस्पून tomato पेस्ट का भी डालकर फिर इसको मिक्स करके भूनते जाएं। इसको खट्टा और चटपटा बनाने के लिए दो टेबलस्पून लेमन जूस का भी डाल। लेमन जूस डालने से इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का होता है। Bhindi की ये recipe बहुत ही मज़े की और चटपटा बनता है। आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। एक ग्लास बॉइलिंग वाटर डाल के अब इसको जोश आने दें और इसके बाद आप वो फ्राइड भिंडियों को इसमें शामिल कर लें। अब ढक्कन रख के चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पकने के लिए रख दें। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब देखते हैं कि हमारी सालन की क्या हालत है। तो हमारा bhindi ka salan तैयार हो चुका। आप इसे गरम गरम नान या chapatti के साथ सर्व करें और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें। अगर आप मेरे channel पर नए हो तो आप ज़रूर subscribe कीजिए, like share कीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।